ये दोस्तों, हिंदु पंचांग के अनुसार भाध्रपद मास की पूर्णिमा तिथि पर पित्रपक्ष आरंभ होते हैं, जो आश्विन मास की अमावस्या, जिसे सर्व पित्रों अमावस्या भी कहा जाता है, और उस दिन समाप्थ होते हैं. इस बार पित्रपक्ष 18 सितंबर से आरंभ होकर 2 अक्टूबर दिन बुधवार को समाप्थ होंगे और शारदिय नवरात्री 2024 में 3 अक्टूबर दिन गुरुवार को मनाय जाएंगे। दोस्तों बच्चे बढ़े सभी को पित्रपक्ष में कुछ ऐसी सावधानिया हैं जो बर पित्रपक्ष के दौरान कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य नहीं किये जाते हैं। शास्त्रों में पित्रपक्ष के कई नियम बताये गए हैं अगर उन नियमों का पालन ना किया जाए। तो इससे पित्रदोश लगता है, पित्रदेव नाराज हो जाते हैं। पित्रपक्ष के दौरान शुभ और मांगलिक कार्य करने के साथ ही कुछ ऐसी चीजें भी होती हैं जिनका सेवन पित्रपक्ष के दौरान भूल कर भी नहीं करना चाहिए। पित्रपक्ष पित्रों को भूल कर भी नहीं खाना चाहिए। अधिक्तर यहीं सुना होगा, कि पितरि पक्ष के दौरान वही भोजन बनाएं, वही भोजन का पितरों को या भोजन को भोजन बनाएं, जो पितरों को पशंति मिलती है। लेकिन यहां पर हम कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं, अधिकतर घरों में अधिकतर लोगों के पूरवजों को लहसुन प्याज पसंद होता है, तो जब वे भोजन बनाते हैं, तो उसमें प्याज और लहसुन डालते हैं, और पूरवजों के पसंद के हिसाब से भोजन बनाकर ब्राहमनों को वो भोजन करा देते हैं या फिर जिनके पित्रों को नौन वेज पसंद होता है तो वे नौन वेज लेकर किसी जरूरत मंद व्यक्ति को पित्रों के नाम से दान कर देते हैं जिससे उन्हें पित्रों का आशीरवाद प्राप्त हो दोस्तों अगर आप भी ऐसा करते हैं तो भूल कर भी ऐसी गलती आगे से ना करें। शास्त्रों के अनुसार पित्र पक्ष के दौरान प्याज, लहसुन, मीट और अंडे का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। और पित्रों के भोजन में भी इन चीजों का इस्तेमाल भूल कर भी नहीं करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार भगवान विश्नु और महालक्ष मी जी को पित्र देव कहा गया है। अगर आप पित्रों के भोजन में मीट, अंडा, प्याज, लहसुन इन चीजों का इस्तेमाल करते हैं, तो भगवान विश्णु और महालक्ष्मी जी उसे स्विकार नहीं करेंगे, और जब वे पित्र देव स्विकार नहीं करेंगे, तो हमारे पित्र भी उस भोजन को स्विक को दान दे, श्राद्ध पक्ष के दौरान पित्रों को जो भोजन बनाए वो बिना प्याज और बिना लहसुन तथा मीट अंडे का होना चाहिए, ये सभी सामगरी शुद्ध भोजन में नहीं डालना चाहिए, घोर पाप लगता है, पित्र देव ग्रोधित हो जाते हैं, ध जरूरत मंद व्यक्ति अगर आपके द्वार पर आए, तो उसे भी आप बासी भोजन ना दें, शास्त्रों में बताया गया है कि पित्र पक्ष के दौरान पित्र किसी भी रूप में द्वार पर आ जाते हैं, और अगर ऐसे में आप पित्रों को बासी भोजन दे देंगे, तो इससे आपको पित्र दोश लगेगा, इसी लिए इस बात का विशेश ध्यान रखें, ना तो आप बासी भोजन करें और ना ही किसी को दें। इन 16 दिनों के अंदर खुशी खुशी पित्रों का स्वागत करना चाहिए, उनका आशीरवाद प्राप्त करना चाहिए। ब्राह्मनों को जो भोजन कराएं वो पक्का ही बनाएं। जैसे कि खीर, पूरी, मूंग दाल की कचोड़ी, दही जले भी इन चीजों को आप बना सकते हैं। लेकिन याद रहे पित्र पक्ष के दौरान घर में मसूर की दाल नहीं खानी चाहिए। शास्त्रों में इसे वर लाया जाता है। श्राध्ध पक्ष में इन चीजों को खाना और खिलाना दोनों ही वर्जित होता है। श्राध्ध पक्ष के दौरान पित्रों के भोजन में नीम्बू नहीं डाला जाता। आप स्वयम नीम्बू का सेवन कर सकते हैं। लेकिन पित्रों के भोजन में ब्रा गाए के दूद का सेवन करने से बचना चाहिए। खास तोर पर वो गाए जिसने हाल ही में बच्चे को चल्म दिया हो। ऐसी गाए के दूद का सेवन भूल कर भी ना करे। पित्रपक्ष के दौरान खीर अवश्य ही बनाई जाती है और खीर का पित्रों को ब्रह्मनों को लगाकर प्रसाद के रूप में उसे ग्रहन कर सकते हैं, लेकिन खाली दूद का सेवन ना करें, यानि सीधे दूद का सेवन ना करें। शास्त्रों के अनुसार, जिस भोजन में काले तिल होते हैं, वो भोजन पित्र ग्रहन करते हैं, लेकिन जिस भोजन में काले तिल नहीं होते हैं, उसे भूत पिशाच ग्रहन करते हैं, इसलिए इस बात का विशेश ध्यान करते हैं, इसलिए इस बात का विशेश ध्यान करते ह पित्रिपक्ष के दौरान उधार लिया गया पैसा अशुभ माना जाता है। इससे उल्टा कर्ज का बोज और बढ़ जाता है। इस व्यंजन से उन्हें सबसे ज्यादा आनंद मिलता है और वे प्रसन्न होकर आपके द्वार से लौटते हैं। चोटी रोटियां बना कर गाय और कुत्ते को खिलाएं। इनसे पित्र जिस भी रूप में धर्टी पर उपस्थित होंगे। वित्रिप्त होकर आपको अवश्य आशीरवात प्रदान करेंगे। चोटी है पीली मूंग दाल और सफेद उठदाल इन दोनों दालों के विशय में गरुड पुरान में बताया गया है। जिसमें दो दालों से बनने वाले व्यंजन चाहे वो मीठे हुए या नमकीन अवश्य पित्रों के लिए बनाने चाहिए। अगर आप उनकी श्राद्धतिति पर ये दालें बनाते हैं तो अधिक लाभधाई होता है। इसके अलावा आलू, गेहुं से बनी पूरी मीठी गुड की रोटी, मीठे केसर वाले चावल, काले चने और बेशन से बनी चीजें भी पित्रों के लिए बनाई जाए तो पित्र प्रसन्न होकर उन्हें ग्रहन करते हैं। आसिक धर्म में हो, उस वक्त भी उन्हें पित्र भोजन को नहीं बनाना चाहिए। पित्रों का भोजन सात्विक बन जाता है। इसलिए उनके श्राध्ध या भोजन में तामसिक व्यंजन का प्रयोग कदापी नहीं करना चाहिए। केवल सात्विक व्यंजन ही उनके लिए भोजन में बनाने और खिलाने चाहिए। तामसिक व्यंजन के साथ प्याज, अद्रक, लहसुन का प्रयोग भी श्राध भोजन में नहीं करना चाहिए. इन पदार्थों का प्रयोग भोजन में करने से पित्र भोजन ग्रहन नहीं कर पाते और वे भूखे ही पित्र लोग लोट जाते हैं. पित्र भोजन में ज्यादा कुट्टे को भी खिला देते हैं, किन्तु हम भोजन के साथ जल अरपन करना भूल जाते हैं. सबसे जरूरी है जल अरपन करना. पित्रों को आप भोजन ना भी अरपन करें, किन्तु जल का अरपन पित्र पक्ष के पूरे मास में अवश्य करें, जिनसे पित्र प्यासे ही प देखने को मिल सकती है। आपके पित्र आपके घर का त्याग कर सकते हैं। वो रूष्ठ हो जाएंगे। लग जाएगा पित्र दोश। आगे बढ़ने से पहले अगर आप भगवान शिव से प्यार करते हैं तो सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखे ओम नम। शेवाय। दोस्तों पित्र पक्ष के समय में उधार देना या लेना हर व्यक्ति के जीवन में जरूरी साह हो जाता है। कोई किसी को उधार देता है तो इस बात के लिए कि उन्हें उनके जीवन में अच्छी चीजें वापस प्राप्त हो सके तो इसकी वजह से उधार देते हैं तो पित्रपक्ष पर सबसे पहली चीज तो यह है कि अपने पूर्वजों से जुड़ा धन या किसी भी प्रकार की कोई चीज आप किसी भी व्यक्ति को ना दें। या रुपया पैसा या फिर आशीरवाद के तौर में दी गई कोई कीमती चीज या कोई धार्मिक वस्तू या किसी भी प्रकार की कोई निशानी और भगवान से जुड़ी पूजा की सामगरी आप भूल कर भी किसी को उधार या फिर दान के तौर पर कभी न दें। क्योंकि माना जाता है कि अगर आप इस प्रकार की सामगरी दूसरे व्यक्ति को दे देते हैं तो आपके पूरवज नाराज हो जाते हैं और बुजर्गों द्वारा मिला आशीरवाद खत्म हो जाता है। दोस्तों इसी तरह पित्रपक्ष को धन से भी जोड़ा जाता है। नहीं आता बलकि इस समय धन देने वाला और लेने वाला दोनों कर्ज में डूब जाते हैं। इससे पित्रों का श्राप लगता है। दोस्तों वहीं श्राप्ध पक्ष के दौरान हम अपने पूरवजों का तरपन करते हैं। पिंडदान करते हैं तथा गंगा सनानादी करते हैं। पित्रपक्ष के दौरान खास तोर पर सफेच चीजें चड़ाई जाती हैं। इस बात का ध्यान रखें, पित्र पक्ष के दिन हमारे पूर्वजों को चढ़ाने के अलावा, कोई व्यक्ति एकदम सुभह सुभह के समय आपसे दूध, दही, छाच या फिर संध्याकाल के समय में उधार मांगने के लिए, या फिर ऐसे ही मांगने के लिए आ जाता है, तो आपको भूल कर भी किसी अन्य व्यक्ति को नहीं देना चाहिए, अगर आप अपने पूर्वजों को चढ़ाने के अलावा कोई ऐसा काम करते हैं, तो मान लीजिए, आपके पूर्वज नाराज हो जाएंगे, और साक्षात आपको अपने पित्रों का क्रोध का सामना करना प हो जाता है, तांबे के लोटे में जल में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर और थोड़े से तिल मिलाकर पीपल की जड़ में चड़ाने से हमेशा के लिए पित्रदोश समाप्थ हो जाता है, दोस्तों, अगर आप किसी व्यक्ति को गिफ्ट देना चाहते हैं, या फिर कि व्यक्ति का समय अच्छा है या आपका भी समय अच्छा चल रहा है, है और अगर आप किसी अन्य व्यक्ति को अपना समय दे दे हैं, तो आपको आने वाले समय के अंदर अच्छे परिणाम देखने को नहीं मिलते हैं, इस बात का आपको जरूर 90 गयान रखना चाहिए. तथा उधार पैसे भी मांगने के लिए आता है तो जब सूर्य उदय होता है, सुभह सुभह या फिर सूर्यास्थ हो जाता है, तब ऐसे में इन दोनों समय में आपको घर की समरिध्धी दूसरों को भूल कर भी कभी नहीं देना चाहिए। इससे हमारे पूरवज नाराज हो सनता है उधार नहीं मिलता। दोस्तोंगे दानपु360 करना हिंदुस्तान की परंपरा रही है। हर व्यक्ति दानपुण्य करके पित्रपक्ष का लाभ हुठाता है तथा उनका आशीरवात प्राप्त करता है, लेकिन खास तोर पर पित्रदोश के दोरान आपको दो प्रका तो आपको पित्रों का श्राप लगता है और ये आपके जीवन को प्रभावित करता है। ऐसे में जीवन में दुख आ जाते हैं तो इसी वजह से इसका ध्यान रखना चाहिए। विशेश तौर पर काले कपड़े आप किसी को भी दान के तौर पर कभी मत देना। इस दिन थो पित्र पक्ष के दौरान अपने लिए नहीं दूसरों को देने के लिए वस्त्र खरीदने चाहिए और दान करने चाहिए। लेकिन काला कपड़ा दान ना करें। सफेद कपड़ा दान करना बहुत ही शुब और मंगलकारी माना जाता है। दोस्तों महिलाओं की आदत होती ह कि जब रसोई के अंदर किसी प्रकार का सामान कम या ज्यादा होता है, तो अपने आस पढ़ोस में मांगने के लिए आ जाते हैं। जैसे कि तेल, घी या फिर अपने घर की हल्दी, ये तीनों चीज़ें सौभाग्य का प्रतीक मानी जाती हैं। खास तोर पर पित्रपक्ष के दौरान जिस घर में ये चीज़ें होती हैं, तो वहाँ पर सुख सम्रिद्धी बनी रहती हैं। तो पित्रपक्ष के दौरान अपने घर से भूल कर भी इस प्रकार की कोई भी चीज़ें आपको उधार ना तो देना चाहिए। और ना ही किसी से लेना चाहिए। अगर आप ये गलती करते हैं تو देखते ही देखते हैं आपके परिवार पर दुखत परिणाम देखने को मिल सकते हैं और आपके घर की सुक्ष समृध्धि दूसरों के घर चली जाती है। दोस्तों पित्रपक्ष के दौरान अगर आप किसी व्यक्ती को दान देने की सोच रहे हैं, तो आप नए कपड़े दे सकते हैं, जो आपके अपने पहने हुए और अपने पुराने कपड़े भूल कर भी, तभी किसी को दान के दौर पर या फिर पहने हुए कपड़े, किसी को लेकिन याद रहे, इस समय काला कपड़ा कभी किसी को दान ना करें, नहीं तो लगेगा पित्र दोश. दोस्तों बاسी रोटी दान नहीं करनी चाहिए, नहीं किसी जनवर को खिलानी चाहिए, बासी रोटी हमेशा बासी ही कहलाती है, इसलिए अगर आप अपने पूर्वजों की क्रिपाप्त करना चाहते हैं, तो ऐसे में ताजी रोटी तथा ताजे बने चावल ही खिलाने चाहिए इससे हमारे पूरवच प्रसंद होते हैं लेकिन याद रहे रोटी में थोड़े काले तिल अवश्य ही मिला ले सुहागिन महिला की माता लक्ष्मी से जुड़ी चीजें आती हैं जो सुक सम्रिध्धि को बढ़ाती हैं और यहीं चीजें माता लक्ष्मी को आमंत्रित करने का कार्य करती हैं तो ऐसी चीजों से जुड़ी हुई कोई भी वस्तू आपको किसी भी महिला को नहीं देना चाहिए सुहागिन महिला विशेश तोर सिध्यान रखें कि अपने माते पर लगाने वाला सिंदूर तथा गले में धारन करने वाला मंगल सूत्र और तीसरी चीज अपने पैरों में पहनने वाली पायल और चौती चीज पैरों का बिछुआ और चुड़ियां भी जो सुहाग का प्रतीक मानी जाती है और देखते ही देखते पूरवजों की विशेश क्रिपा भी आपको देखने को मिल जाएगी दोस्तो जो व्यक्ति अगर पित्रपक्ष के दौरान डेली वाले नमक को दान करता है तो उसके वारे न्यारे हो जाते हैं पित्रों की कृपा सदैव उसके उपर बरस्ती है। ५ित्रपक्ष के दोरान नमक का दान हर हाल में आपको करना चाहिए। नमक का दान गुप्ट दान माना जाता है। अगर आपको सुख सम्रिध्य की इच्छा है और आपको अपने पूर्वजों की गृपा पाना है। तो फित्रपक्ष के दौरान नमक का दान करना ना भूले। नमक का दान करने से पहले उसमें दक्षणा अवश्य डाले तथा थोड़े चावल भी दान करे। नमक का दान सरवश्रेष्ट और मंगलकारी माना जाता है। आप रातो रात अपना भागे बदल सकते हैं। कच्चे दाल, चावल, नमक आदिदान करने से तथा उसमें थोड़े तिल डालने से हमारे पूरवज हमें आशीरवात देते हैं। और धन से माला माल बना देते हैं। दोस्तो, अगर आप महादेव की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखे हर हर महादेव उम्नम। शिवाए एक लाइक तो बनता है।